नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. 2020 का ये आखिरी एपिसोड है। ये ऐसा साल रहा है जो शायद हमारे आज़ाद भारत के इतिहास में सबसे बुरा साल है अगर हम इकोनॉमी की बात करें तो। पिछले 41 सालों में ऐसा कभी नहीं हुआ और ये पहला साल होगा जब हमारी देश की कुल आय, जिसको हम जीडीपी कहते हैं, वो घटा है, वो बढ़ा नहीं है। और अगर हम मिडिल क्लास की बात करें तो इतना बुरा साल, जब मिडिल क्लास इतनी बुरी तरह से पिसी है, शायद हमारे इतिहास में कभी नहीं हुआ होगा। तो आज का 2020 का ये आखिरी एपिसोड उसी मिडिल क्लास के नाम। पिछले 35 सालों से, लगभग 1985 से एक हमारे देश में बड़ा मिडिल क्लास उभर कर आया है और उसको बहुत सारे सपने दिखाए गए हैं कि आपका अपना घर होगा, अपनी गाड़ी होगी, अच्छा बैंक बैलेंस होगा, आप रेस्टोरेंट में खाएंगे, घूमने फिरने जाएंगे, आपके बच्चों का अच्छा पढ़ाई होगा, लिखाई होगा और उनका बाद में आपसे भी बेहतर करियर होगा। और कुछ हद तक पिछले 35 सालों में ये हुआ भी है, मिडिल क्लास ऊपर गई है, बाकी देश गरीब होता रहा है। लेकिन लगभग 2012-13 से ये जो सपना है धीरे-धीरे टूटने लगा है मिडिल क्लास का। और अगर हम कोविड की बात करें, इस साल की बात करें जब लॉकडाउन हुआ, तो ये सपना टूटकर बिल्कुल चकनाचूर हो चुका है। सबसे पहले एक आंकड़ा आपके सामने ला रहा हूं और वो है सैलरीड एम्प्लॉयज की। सैलरीड एम्प्लॉयज मतलब क्या है? जिनके अकाउंट में आ, महीने के अंत तक या अगले महीने के 7 तारीख तक एक रेगुलर फिक्स्ड सैलरी वेतन जमा हो जाता है। ये सबसे ज्यादा मिडिल क्लास का सपना रहता है कि एक सैलरीड नौकरी हमारे पास हो। तो ऐसे जो लोग हैं, 2019 में अगर मैं टोटल महीने का औसत देख लूं तो हमारे देश में आठ करोड़ सत्तर लाख के आसपास, आठ करोड़ सत्तर लाख के आसपास ऐसे लोग थे जिनके पास सैलरीड इनकम थी। अगर मैं कुल जितने लोग हैं जिनके पास काम है, कामगार हैं, ऐसे लोगों को देख लूं तो उनमें से लगभग 21-22% के आसपास ऐसे लोग हैं जिनके पास सैलरीड यानी कि रेगुलर वेतन वाली नौकरी 2019 में थी। 2020 के नवंबर में अगर मैं देखूं, और ये है लेटेस्ट सीएमआई का जो सर्वे हुआ है, वो गिरकर कितना हो गया? छह करोड़ तिरासी लाख। छह करोड़ तिरासी लाख पर ये उतर आया है नंबर।
यानी कि ये 21 प्रतिशत घट गया है। इसको मैं अगर थोड़ा आसान शब्दों में आपको समझाऊं तो इसका मतलब कि 2019 में अगर 100 लोगों के पास रेगुलर वेतन वाली नौकरी थी, उनमें से 21 की नौकरी 2019 में चली गई है। और वैसे ये जो आंकड़ा है ये 2019 में भी कोई अच्छा नहीं था, क्योंकि ये 2016 से भी कम था। 2016 में जितने सैलरीड लोग थे उससे भी कम 2019 में थे और उसमें से 21 प्रतिशत नवंबर 2020 में घट गए हैं। अब दूसरा आंकड़ा ले लेते हैं, ये सीएमआई का आंकड़ा था। अब मैं बात करता हूं आरबीआई के आंकड़े की। आरबीआई हर दो महीने में एक कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे करती है और उसमें कई सवाल किए जाते हैं। एक सवाल लोगों से किया जाता है कि पिछले साल की तुलना में, पिछले साल की तुलना में इस साल आपकी आय बढ़ी है, सेम रही है या घट गई है। आप देखिए कि ये रेगुलर सर्वे होता रहा है, 2010 से रेगुलरली हो रहा है और मैं आपको लेटेस्ट सर्वे की बात कर रहा हूं जो कि नवंबर में आई है। नवंबर का जो डेटा है वो पूरे 2010 से सबसे खराब डेटा है। तिरसठ प्रतिशत लोग जिन्होंने ये सर्वे में भाग लिया है उन्होंने कहा है कि पिछले साल की तुलना में उनकी आय घट गई है, तिरसठ प्रतिशत लोग। ऐसे ही सवाल किया जाता है कि पिछले साल की तुलना में अगर आपकी नौकरी या रोजगार के उपाय की स्थिति देखी जाए तो क्या आपके रोजगार के उपाय बढ़े हैं, घट गए हैं या वहीं के वहीं रहे हैं। आप देखिए कि इस नंबर को भी अगर मैं लूं तो 80 प्रतिशत लोग, 80 प्रतिशत लोग नवंबर के सर्वे में कह रहे हैं कि पिछले साल की तुलना में उनके रोजगार के उपाय कम हो गए हैं। तो इनमें से बहुत सारे मिडिल क्लास के लोग भी होंगे, सिर्फ ये गरीब तबके के लोगों से ये सवाल नहीं पूछे जाते। कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स में ज़्यादातर मिडिल क्लास के लोग ही भाग लेते हैं और आप देख लीजिए कि 80 प्रतिशत कह रहे हैं कि पिछले साल की तुलना में उनका रोजगार का उपाय कम हो गया है। और इसी के बीच जब आय कम हो रही है, रोजगार कम हो रहा है, उनको ये भी लग रहा है कि जो चीजों के दाम हैं वो बढ़ रहे हैं। नब्बे प्रतिशत लोगों ने कहा इस सर्वे में कि चीजों के दाम बढ़ गए हैं। आप समझ रहे हैं ना, लोगों की आय कम हो रही है, रोजगार के उपाय कम हो रहे हैं, लेकिन चीजों के दाम उनको लगता है बढ़ गए हैं। कुछ लोग आपको कहेंगे कि हाँ ठीक है, लेकिन ये पहले जो लॉकडाउन के बीच में जिस तरीके से गिरा था उससे तो बेहतर हो रहा है ना, धीरे धीरे ऊपर जाएगा। जी नहीं, लेटेस्ट जो सर्वे है ना वो जुलाई सितंबर से खराब आंकड़े हैं। लोगों को जिनको लगता है कि आय कम हो गई है, नवंबर में ज्यादा लोगों को लगा कि आय कम हो गई है, जुलाई सितंबर से भी ज्यादा लोगों को लगा है कि उनकी आय कम हो गई है। और अगर मैं देखूं कि रोजगार के उपाय कितने लोगों के को लग रहा है कि रोजगार के उपाय कम हो गए हैं। मई और जुलाई के जो सर्वे हैं आरबीआई के, उससे भी ज्यादा लोगों को अब लग रहा है कि उनके रोजगार के उपाय कम हो गए। सितंबर से थोड़ा कम है नंबर, लेकिन फिर भी मई और जुलाई जो कि लॉकडाउन का पीरियड था, उससे भी ज्यादा लोगों को लग रहा है। इसका मतलब है कि आप ये नहीं कह सकते हैं कि वापस पटरी पर आ गई है इकोनॉमी, जो सारा मीडिया पे आपको बताया जा रहा है या जो दरबारी अर्थशास्त्री हैं आपको बता रहे हैं कि सब ठीक है, सब चंगासी, ये सच नहीं है। आखिर में मिडिल क्लास को लेकर एक और सर्वे की बात करता हूं, और ये है जो लोकल सर्कल बोल के एक सर्वे करती है, साल में दो बार करते हैं ये लोग। ये करते हैं mood of the consumer survey. Mood of the consumer survey में देखा गया है, लेटेस्ट वाला जो है उसमें कहा जा रहा है कि अड़सठ प्रतिशत जो जिन लोगों से बात की गई है उन्होंने कहा कि उनका जो सेविंग्स है, बचत है, वो घट गया है। पिछले साल के तुलना में उनके पास अब बचत कम है। और इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि उनकी नौकरी चली गई, उनका आय कम हो गया, सैलरी कम हो गया, या उनकी जो सैलरी है वो लेट मिली, तो इसके चलते उनको अपने बैंक बैलेंस से पैसा निकालकर अपना घर का खर्च चलाना पड़ा है। इसका मतलब है कि आप देखिए कि ये भी लेटेस्ट सर्वे, ये दिसंबर के बीचों बीच आया है। इस लेटेस्ट सर्वे में हमें साफ पता चल रहा है कि लोगों का हाल बहुत बुरा है इस वक्त। जब आय कम होगा लोगों के पास, नौकरी नहीं होगी, तब क्या होगा, वो चीजें खरीदने से कतराएंगे, क्योंकि उनका कंज्यूमर कॉन्फिडेंस जिसको कहते हैं हम, उपभोक्ता का कॉन्फिडेंस कि आगे क्या होने वाला है, वो नीचे चला जाएगा। अब लॉकडाउन से पहले सीएमआई का जो आंकड़ा है उससे हमें पता चलता है कि 25 से 30 प्रतिशत लोग लॉकडाउन से पहले हर परिवार कहते थे कि हम कोई बड़ा चीज खरीदेंगे, इस साल आगे जाके कुछ बड़ा चीज खरीदेंगे। बड़ा चीज मतलब क्या है? फ्रिज, टीवी, इन चीजों को कंज्यूमर ड्यूरेबल कहा जाता है। ये बहुत सालों तक चलते हैं, जो चीज जल्द खत्म नहीं होते, जैसे फ्रिज हुआ, टीवी हुआ, वॉशिंग मशीन हुआ, गाड़ी हुआ, माइक्रोवेव ओवन हुआ, एसी हुआ, ये सब कंज्यूमर ड्यूरेबल के अंडर आते हैं। अब 25 से 30 प्रतिशत लोग लॉकडाउन से पहले कह रहे थे कि हम कंज्यूमर ड्यूरेबल खरीदेंगे। मई में जाकर जब लॉकडाउन बिल्कुल पीक पे था, लोग खरीद भी नहीं रहे थे, उनको पता भी नहीं था कि कब खरीदेंगे, ये एक दशमलव दो पांच पर उतर आया था, लगभग एक प्रतिशत पर उतर आया था। अब नवंबर में हम जानते हैं, अक्टूबर में, नवंबर से पहले हम जानते हैं, सितंबर अक्टूबर में कहा गया कि ये अब वापस आ रहा है, तेजी से वापस आ रहा है, लोग चीजें खरीद रहे हैं, ये कॉन्फिडेंस भी बढ़ रहा है लोगों का।
वो नंबर जाकर बढ़ा तो साढ़े सात प्रतिशत पे गया। मतलब कि 100 में से या 200 में से 15 लोग कह रहे थे, 15 परिवार कह रहे थे कि हम ऐसी कोई बड़ी चीज कंज्यूमर ड्यूरेबल खरीदेंगे। ये कोई अच्छा आंकड़ा नहीं है, क्योंकि आप देखिए 25-30% लॉकडाउन से पहले और अक्टूबर में जब कहा जा रहा था कि सब कुछ अब ठीक हो रहा है, तब भी सिर्फ साढ़े सात प्रतिशत। ये नवंबर में जाके घट गया है, जहां बढ़ना था, जहां लगातार बढ़ते बढ़ते ये 25-30 के आसपास जाना था, जी नहीं, वो घट गया है। नवंबर में आते आते वो साढ़े छह प्रतिशत पे गिर गया है, यानी थोड़ा जो बढ़ा था वो फिर से घट गया है। इससे आपको साफ पता चलेगा कि लोगों का मूड क्या है, मिडिल क्लास का मूड क्या है, खरीदने वाले लोगों का मूड क्या है। मैंने आपको पिछले हफ्ते के वीडियो में बताया था कि 2021 मिडिल क्लास के लिए और भी बुरा हो सकता है। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा तो जरूर देखिएगा, और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको मिल जाएगा, वो जरूर देखिएगा। खैर, इससे अगर आपको बचना है तो एक ही उपाय है, अपनी जो आवाज है उसको बुलंद कीजिए। सरकार को बोलिए कि हमारे लिए कुछ कीजिए, क्योंकि सरकार दूसरों के लिए कर रही है, सबसे बड़े-बड़े पूंजीपतियों के लिए कर रही है, और वोट के लिए सबसे जो गरीब है उनके लिए भी कुछ कुछ कर रही है सरकार। लेकिन जो मिडिल क्लास है, दबी हुई है, उन पर इनकम टैक्स हो, टैक्स हो, बढ़ता जा रहा है, उनके दाम खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, उनके आय के उपाय बिल्कुल खत्म हो गए हैं। आप अपनी आवाज बुलंद कीजिए, गोदी मीडिया को मजबूर कीजिए कि आपकी आवाज उठाए, और NewsClick के वीडियो देखते रहिए, क्योंकि ये एक ऐसा जगह है जहां पे आपको रोजमर्रा के आपके असली मुद्दों पर वीडियो मिलते रहेंगे। इसको देखते रहिए और हमारे वीडियो अपने दोस्तों में, परिवार वालों में भी शेयर करते रहिए। तो आज का, इस साल का ये एपिसोड यहीं खत्म होता है, अगले साल फिर मिलेंगे।